वेलकम फ्रेंड्स तो मैं चैनल फान वीद कुकिंग और एक सिंपल सा रेसिपी आप लोगों के साथ स्यार कर रहे हूँ कई बर कुछ बनाने का मन नहीं करता है तो इस तरह से सिंपली खोई के साथ दूद मिला के कुछ ड्राइ फूट्स या फूट्स मिला के आप खा सकते हो पेट भी भरेगा हेल्दी भी है और ज्यादा कुछ मेहनत करना भी नहीं है तो चलिए शुरू करते हैं दूद खोई का रेसिपी पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब करने का रिक्वेस्ट रहा एक बोल में मैं खोई ले ले लेती हूं दो कप से आसा कोई है तो इको मैं आखी तरह से पहले साफ करके रख़ी थी आब इसमें कुछ पिस्मिस को छोटे-छोटे टुपडा करके डाल जेती हूं साबुट भी डाल सकते हो, ब्लैकी स्मिस भी डाल सकते हो, ग्रेप्स का सिर्जन है तो ग्रेप्स भी डाल सकते हो, कुछ पिस्ता को भी छोटा टुकडा करके डाल देती हो, काजू आमंड ये भी डाला जा सकता है, और मैं यहाँ फ्रेश नारियल को ग्रेट करके रखेती हो, खोड़ा सा भी डाल देती हूँ बात में गार्निशिं के समय डालो में प्रेस फ्रूट में भी आप कुछ भी डाल सकते हूँ मैं यहां हंबल केला को ही डाल रही हूँ केला को छोटा टुकड़ा करके डाल देती हूँ एपल अम्रूद चीकू जो पसंद है जो एवलेबल है भी और दूद को आप मिल्क पॉडर डाला गया। या bets कूंब इसको उन्हें मैं अच्छी तड़ाद1 पॉडर गूर मिठस के लिएkal Susa या जीस फॉम पे आप मिठा को खाते हो, उसी को डाल सकते हो बस यह हो गया है, गयास बंद कर देते हूं, थोड़ा सा ठंडा होने दूद मेरा हलका ठंडा हो गया है, आप इसको खोई के उपर डाल देते हूं बहुत ही सिंपल कीजी साथ रेसिपी है, कोई ताम जाम नहीं है, चमत से सारे चीशे को दूद के अंदर अच्छी तरह से डिप कर देते हूं थोड़ा सा किस्मी सौर पिस्ता बाचा हुआ था उसको डाल दिया उपर से गार्निशिंग के लिए और फ्रेश नारियल को भी डाल दिया, दूद कोई का डीस बनते बिल्कुल तैयार है, इसको आपको भी भी ले सकते हो, सुबे का बेक पस्ट हो, या साम को अगर खाने का मन करें, तो समय भी ले सकते हो, तो रेशिपी अगर पसंद है तो मेरे चैनल को लाइक से और सास्क्राइब करने का रिक्वेस्ट रहा, थैंक्स फ्रेंट, मेरे वीडियो देखने के लिए आगे भी बाने रहे होमेट सिंपल हिल्दी रेशिपी मेरे चैनल पर अपलोड होत मेरे जागे